Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे coronavirus के जो छह नए symptoms डिस्कवर किए गए हैं अभी रिसेंटली उनके बारे में, ठीक है, किसके द्वारा किए गए हैं और कौन-कौन से छह symptoms हैं उन सब के बारे में पूरे डिटेल में हम बात करेंगे। एंड अगर आप लोगों को ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. So अभी रिसेंटली जो यूएसए का CDC डिपार्टमेंट है, Center for Disease Control and Prevention जो है, उसके द्वारा CDC की वेबसाइट पे छह नए symptoms को लिस्ट किया गया है। ये जो coronavirus के छह नए symptoms डिस्कवर किए गए हैं इनको, ओके। और coronavirus से अगर मान लो कोई भी पर्सन इफेक्ट होता है तो उससे के दो से चौदह दिन के बीच में ये सारे symptoms भी देखे जा सकते हैं। ओके, सो अगर coronavirus की अगर हम बात करें जो कि अभी पेंडेमिक है ग्लोबली, उसके केसेस की अगर हम बात करें तो 3.1 मिलियन केसेस हैं coronavirus के। ओके, और यूएसए का जो CDC डिपार्टमेंट है जिसके द्वारा नए symptoms अभी डिस्कवर किए गए हैं, उसका मेन रीज़न है वहाँ पे जो coronavirus केसेस हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं इस वजह से। एज ऑफ टुडे की हम बात करें तो coronavirus केसेस यूएसए में 1.03 मिलियन है। ओके, और वहीं पे अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में आज तक जो coronavirus के केसेस हैं वो 31,332, इकतीस हज़ार तक पहुंच गए हैं। ओके, सो जो छह नए symptoms जो हैं जो कि CDC जो डिपार्टमेंट है यूएसए का उसके द्वारा डिस्कवर किए गए हैं। पहला है चिल्स, ठीक है, मतलब सर्दी वगैरह टाइप से लगना, क्योंकि अभी का अगर वेदर हम देखें तो पूरा समर चल रहा है अच्छे से और इस टाइम पे सर्दी लगना एक अजीब वाली सिचुएशन है। ओके, और उसके अलावा वो मतलब कप कपी टाइप से सेकिंग विद चिल्स, कप कपी टाइप से होना और सर्दी लगना, ठीक है। उसके अलावा जो मसल पेन है, हेडेक वगैरह, सोर थ्रोट हो, या फिर अभी रिसेंटली ऐसा फील होने लगा हो जैसे जो किसी भी चीज़ का जो टेस्ट है वो एकदम टेस्ट लेस हो गया हो, उसका पूरी तरह से लॉस हो गया और किसी चीज़ की स्मेल का पता नहीं चल पा रहा हो, तो ये छह नए symptoms हैं जिनकी होने से लग सकता है, संभावना हो सकती है कि वो coronavirus से अफेक्टेड हो वो पर्सन। ओके, इससे पहले जो CDC है, Center for Disease Control and Prevention जो है यूएसए का, उसने तीन symptoms बताए थे, ठीक है, coronavirus के। पहला था ब्रेथ शॉर्टनेस, ओके, और दूसरा था कफ, खांसी, और थर्ड था फीवर, ठीक है। ये तीन स्टार्टिंग में मेन symptoms थे coronavirus के, और अभी जो रिसेंटली छः नए और ऐड कर दिए गए इस लिस्ट में, तो टोटल नाइन हो गए, ठीक है, नाइन symptoms हैं coronavirus या covid 19 जो डिजीज़ है उसके।
ओके, और CDC ने एक लिस्ट और जारी की जिसमें उसने ये बोला है कि अगर लोगों को लगे कि उनको इस टाइप की प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कि ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही है या फिर कंटिन्यूसली पेन हो रहा है या फिर ऐसा लग रहा है कि चेस्ट पे कोई प्रेशर है और या फिर लिप्स या फिर फेसेस जो है वो ब्लूइश हो गए हैं, ब्लू कलर के हो गए, तो ऐसी सिचुएशन में वो जाके अपना टेस्ट कराएं COVID-19 या coronavirus को लेके। ओके, सो यही थे कुछ रीसेंट symptoms जो कि CDC के द्वारा लिस्ट किए गए हैं coronavirus से related. Hope you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.